क्योंकि सारी लाल यादो टिक नहीं पाए पवन सिंग के सावन के गीतों के सामने इसके पीछे आज एक छोटी सी एनलाइसिस हो जाए जी हाँ वो इसलिए क्योंकि हमने आपको बहुत पहले ये कहा था कि सावन जब बीच जाएगा और या फिर बीतने पर होगा और ऐसा लगेगा कि अब किसी भूचपुरिया स्टार के गाने नहीं आएंगे सावन पर तब हम आपको जरूर पताएंगे कि किसने बाजी मारी जी अतिजवा कमाई देवघर जाई जो गाना था उनका काफी अच्छा चला 15 मिलियन व्यूज आए हैं उस पर और पवन सिंग के गानों पर 30 मिलियन व्यूज आए हैं एक महीने में 30 मिलियन व्यूज बहुत बड़ी बात होती है लेकिन अभी उस गाने को एक महीने भी कंप्लीट नहीं हुए दो वीक कंप्लीट हुए है तीसरा वीक स्टार्ट है तो आपको हम बताते हैं कि क्यों खेसारी का पूरा गाना और पवन सिंग का सिर्फ महादेव का दिवाना और वैसे भी पवन सिंग के तीनों जो गाने हैं मोस्ट ऑफ टेंटेन मिलिएन क्रॉस कर चुके हैं ये कुल मान ली जेत फिफ्टी मिलिएन और खेसारी का कुल गाना मानने कुल तो ट्व्एंटीफाइव मिलेएन बात कहां पे हुई कौन कम कौन जादा फवन के चार गाने खेसारी के धेरो गाने जी हाँ आप सभी जानते हैं जितने भी खेसारी के फैंस हैं सभी जानते हैं और अब खेसारी के फैंस ये मानने लगे हैं कि खेसारी के ने जितने भी गाने गाये कहीं ने कहीं उसमें वीडि तो इससे पहले सबसे पहले जब निये गाना निकाला और उनका वहां पर बहुत ही ज्यादा विरोध हुआ फिर खेसारी समले उन्होंने सोचा कि बाजी को और दूसरी तरह से लेकिन खेसारी यहां मात सिर्फ अपने वीडियो क्वालिटी वहां गाना लेकर आये खेसारी लेकिन चला भी उसके बाद के कैलास धुआ धुआ हो या फिर और भी कई गाने इतने गाने हैं कि शायद उनको गिंती करना भी मुश्किल होगा क्योंकि तकरीबन 10-15 गाने खेसा महादेव का दिवाना ने किया और यहां पर सिर्फ खेसारी की बात नहीं हो रही यहां पर आप देख लीजिए वोचपरी के जितने भी स्टार है रितेस पांडे के भी कई गाने मधूर थे अच्छे थे लेकिन वो टिका नहीं वो चला नहीं और फिर उसके बाद खेसारी अक्षरा सिंग को कह सकते अक्षरा सिंग के गाने भी बहुत अच्छे थे और उन्हों ने वह भले ही कं गाना लेकर रहे दो से तीन ही गान उनके लेकिन गाने अच्छे थे चले भी गाने को यहां मार्ट सिर्선 ऑँ की चीज्छी को तो छोड़ी एक तरह से वीडियो की कौळटी तो आप है जैसे, बना दे एक पल्fa возь जील लेते एक तरह कि इस तरह का चेहन किया गया था गानों में वो कही न कहीं फुहडता दिखा रहा था और अब लोग भगवान के साथ नहीं मज़ा करना चाहते हैं मोज़पुरी में जो अब की जनरेशन आ रही है और यह कहीं न कहीं खेसारी को एक बहुत बड़ा पैगाम खेसारी को सोचने पर मजबूर कर दिया गया क्योंकि पिछले बार खेसारी का ही गानाई चला था और फिर इस बार पवन ने बाजी मारी और पवन ने अपने हर एक चीज पर काम किया atrás वो चाहे वीडियो क्यों इसारी हो या शब्दों का चैयन और फियर कुछ भी हो पर उन्होंने काम किया और इसका परिणाम यह है कि इस बार पवन का सिर्फ एक गाना महादेव का दिवाना वहीं पर अक्ष्रा ले लिजिए रितेस ले लिजिए या फिर खेसारी ले लिजिए इसे बहुत बड़ी फैन फॉलोईंग है और इस बार जो महादेव का गाना बजा है अब नेक्स्ट यहर किस तरह का धवाका करेंगे पवन सिंग इसके लिए एक साल बाकी है लेकिन फिलहाल के लिए पवन के फैन्स को कॉंग्रेचुलेशन और पवन के जितने भी चाहने वा सिर्फ पवन सिंग ने राज किया और किसी ने नहीं तो भोचपुरी जगत की होट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्स्क्राइब करना मिलकुन नहीं